वाँ, कितना सुन्दर दिख रहा है बनने के बाद, तो चलो बिना टाइम वेज की बनाना स्टार्ट करते हैं, तो मैंने यह आप एक काटबोड ले लिया है, और काटबोड को मैंने थाली के जित्ता, प्लेट के जित्ता, सरकल बना लिया है, पैंसिल से, क्योंकि मेरा जो मिर जो है same size के काट के उनको मैंने फैविकोल से चिपकाया है आप चाहो तो glue gun stick से भी चिपका सकते हो वो instant होता है बट फैविकोल जो है वो मुझे लगता है कि वो निकलेगा नहीं या sort of तो इसलिए मैंने फैविकोल लगाया है और फिर mirror का जो size है वो मैंने पुरा circle बना लिया क क्योंकि अब मैं बनाऊंगे उसके aspas की चीज़े वो भी cardboard से तो उसके aspas जो है मुझे एक circle सा खड़ा करना है cardboard से तो उसी के लिए मैं ये lining कीच रही हूँ तो यह आप size अपने हिसाब से कर सकते हो यह काटने के बाद अब हम देख लेते हैं कि इसके aspas हमें कैसे fencing लगानी हैं तो इसमें मैंने फैविकॉल यूज किया है सेम चीज कि आप glue gun stick भी यूज कर सकते हैं जो भी आपको लग रहा है कि यह वाला glue better है वो यूज कर सकते हैं और इस तरीके से हमको पूरा जो circle है वो बना लेना है मैंने ये फैविकॉल से बनाया और मैंने दो मिनिट तक उस करके लगा थे उसके आसपास हम पूरा cardboard लगा देंगे फिर से cut कर करके और फिर यह थोड़ा tricky पार्ट है तो इसमें हमको शेव वह ऐसे काटना है कि हम इस तरीके से उसको चिपका सके तो इसका मैंने थोड़ी बढ़ा दी है ताकि आप थोड़ा speed कम करके भी देख सकते हो अगर आपको लगता है बट मैंने ट्राय किया है कि मैं आपको हच्छे से हर एक चीज समझा सकू तो जो cardboard है वो मैंने अलग-अलग shapes किया ले लिए है basic idea क्या है हमारा कि हमको यह पूरा एक दूसरे से चिपका देना है space नहीं होना चीए क्योंकि आगे हम क्या करने वाले है वो बहुत ही interesting है जिससे ही बहुत खूबसूरत सा देखेगा ठीक है तो मैं आपको बताओंगी कि मेरे पास क्या चीज थी और नहीं थी जो अगर आपके पास है तो उससे वो और जाधा खूबसूरत बनेगा तो यहाँ पर मैंने black color का जो paper है craft paper होता है normal वो मैंने लगा दि ठीक है अब आता है पार जिसमें कि हमको थोड़ी मेहनत करनी है और थोड़ा time taking है मेहनत in the sense की बहुत time taking है यह क्योंकि दो चीज है यहाँ तो आप paper से flower बना लो बहुत सारे और दूसरी चीज अगर paper से नहीं बनाना है यह सस्ता वाला गाम है जो paper से मैंने किया है पर अगर आपके पास पैसा है टाइम नहीं है तो आप जो artificial flowers आते हैं वह बहुत सारे लाके और लगा सकते हैं जो dry flowers नहीं होते हैं शौप्स पर easily available होते हैं बट वो थोड़े से ही 1500-200 ऐसे के मिलते हैं तो वो मेरे लिए बहुत expensive था तो मैंने इसलिए सारे की सारे paper flowers बनाएं तो इस आपके आसपास अभी में flowers लगाना स्टार्ट करूंगी उससे पहले तो मैं light लगा लूँगी ठीक है तो यह मैंने battery वाली light ली है बट इससे better option है profile light एक profile light आती है जिसमें आप mirror जहां पे लगाया है उसके पास से आप लगाना स्टार्ट करते हो न तो वो पूरा reflect होगा और और वो बहुत ही प्यारा दिखता है ठीक है और इसको बोलते हैं OHP sheet जो transparent sheet होती है यह हम बाद में लगाएंगे पहले हम यहापे flowers लगा लेते तो यह बहुत ही interesting है आगे मैं और बताऊंगे कि मैंने क्या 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 बट यार मैंने इतनी महनत किये जैसे कि आप देख सकते हो बहुत फैला रहा हुआ है और मुझे ना 12 गंटे लग गए 12-14 गंटे लग गए इसको बनाने में तो यार प्लीज मेरी मैनत के लिए एक like और comment में beautiful तो बनता ही है अगर आपको यह लास में beautiful लगे तो और प्लीज सब तक आप चैनल को subscribe भी कर दो उससे मुझे काफी motivation मिलता है और मैं बहुत अच्छे अच्छे वीडियो से आपके लिए ला सकती हूँ यह ना मुझे बेचना है ना कुछ करना है मैं सिर्फ आपके लिए बना रही हूँ तो प्लीज मुझे support करो यही सोचके और यह देको इतने सारे flowers मैंने फिर से बनाए तो यह flowers बनाने में मुझे पाच्छे छे साथ घंटे लगाया बिलीव ने करोगे और ही जादा टाइम लगाया और तब जाके इतना ब्यूटिफुल क्राफ बन के रेडी हुआ है I know आपको भी अच्छा लगाया आपको मेरी महनत भी दिखरी है इसलिए आप लाइक कमेंड और सब्सक्राइब जरूर करोगे तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में